हेलो बच्चों, ये क्वेश्चन आपका लॉज ऑफ मोशन चैप्टर का है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है और ये जो क्वेश्चन है आपका मास पुली सिस्टम से रिलेटेड है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, two masses 8 kg and 12 kg are connected at the two ends of a light inextensible string. यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये दो मासेस हैं M1 and M2, ये मासेस जो है ये स्ट्रिंग से कनेक्टेड है और ये जो स्ट्रिंग है लाइट इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग है। इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग उसे कहा जाता है जो स्ट्रिंग खींचने पर जिसका लेंथ चेंज ना हो उसे लाइट इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग बोला जाता है। लाइट का मतलब बहुत पतला स्ट्रिंग है, ठीक है। अब देखो ये दो मासेस, एक 8 kg का है, एक 12 kg का है, तो ये बड़ा मास है, ये छोटा मास है, तो ये जो M2 मास है ये ग्रेटर है M1 मास से, ठीक है। तो जो M1 मास है उसका मास 8 kg हमें गिवन है और जो M2 मास है वो ग्रेटर है तो वो 12 kg होगा। ये दोनों के दोनों मासेस जो है यहाँ से इस स्ट्रिंग से कनेक्टेड हो रखे हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आगे क्या लिखा है हमें, that goes over a frictionless pulley. ये आपका पुली होता है, इस पुली से जो है ये जो स्ट्रिंग जो है लिपट रखा है, ठीक है। तो ये आपका फ्रिक्शनलेस पुली है, मतलब यहाँ पे फ्रिक्शन प्रोड्यूस नहीं हो रहा होगा, ठीक है। तो फ्रिक्शनलेस पुली है ये। आगे पूछा find the acceleration of the masses, in masses पे कितना एक्सेलरेशन आएगा। देखो जब हम इन मास को रिलीज कर देंगे ना तो ये दोनों के दोनों ब्लॉक मोशन करने लग जाएँगे। देखो इस ब्लॉक का मास ज्यादा है तो इस पे डाउनवर्ड डायरेक्शन में ज्यादा ग्रेविटेशनल फोर्स लगेगी, ठीक है। मतलब डाउनवर्ड डायरेक्शन में जो फोर्स लगेगी वो एम टू इंटू जी लगेगी और इसमें भी जो डाउनवर्ड डायरेक्शन में ग्रेविटी की वजह जो से जो फोर्स लगेगी उसे एम वन इंटू जी हम बोलेंगे। और यहाँ पे अपोजिट डायरेक्शन में टेंशन फोर्स लगेगी और यहाँ पे भी अपोजिट डायरेक्शन में टेंशन फोर्स लगेगी। ये जो टेंशन फोर्स होंगी दोनों में ही इक्वल टेंशन फोर्स लगती है क्योंकि ये आपका लाइट इनएक्सटेंसिबल स्ट्रिंग है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, ये जो टेंशन फोर्स होता है ना, ये जो होता है अवे फ्रॉम बॉडी होता है, इसका जो डायरेक्शन होता है अवे फ्रॉम बॉडी होता है। अब देखो यहाँ पे हमें क्या करना है, find the acceleration of the masses. ये जो मासेस हैं इन पे एक्सेलरेशन जो क्रिएट हो रहा है वो हमें बताना है। एक्सेलरेशन का मतलब यह है कि ये बॉडी मोशन कर रही है। देखो ये नीचे की तरफ मोशन करेगा क्योंकि इसका मास ज्यादा है, ये ऊपर की तरफ मोशन करेगा क्योंकि इसका मास कम है, ठीक है। अब देखो मान लो अगर ये वाला ब्लॉक अगर नीचे की तरफ ए एक्सेलरेशन से मोशन कर रहा है तो ये वाला ब्लॉक भी ए ही एक्सेलरेशन से मोशन करेगा क्योंकि ये एक ही सिस्टम है, समझ रहे हो, एक ही स्ट्रिंग से ये कनेक्टेड है। हमें क्या करना है, ये एक्सेलरेशन भी फाइंड करना है and the tension in the string भी हमें फाइंड करनी है, टेंशन भी हमें फाइंड करनी है। तो देखो कैसे करेंगे इसे। देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहले इस वाले ब्लॉक को कंसिडर करना है। अब देखो इस ब्लॉक में कितनी फोर्सेस लग रही है, एक फोर्स ये लग रही है, एक फोर्स नीचे की तरफ लग रही है, दो फोर्सेस लग रही है ना, और दोनों फोर्सेस जो है अपोजिट डायरेक्शन में लग रही हैं। लेकिन इस ब्लॉक पे जो है एक नेट फोर्स भी लग रही होगी। सबसे पहले हम उस नेट फोर्स को कैलकुलेट करेंगे कि नेट फोर्स कितनी लग रही होगी। देखो ये जो ब्लॉक है नीचे की तरफ जो मोशन कर रहा है ना, ये ब्लॉक इस नेट फोर्स की वजह से ये ब्लॉक जो है नीचे की तरफ मोशन कर रहा है। तो देखो नेट फोर्स हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, देखो ये दोनों फोर्सेस अपोजिट डायरेक्शन में, तो ऑब्वियसली क्या होगा कि ये वाली जो फोर्स होगी इस वाली फोर्स से ग्रेटर होगी। ये जो एम टू जी है ये ग्रेटर होगी टेंशन फोर्स से, तो दोनों को हम यहाँ पे सब्ट्रैक्ट कर देंगे, क्योंकि दोनों फोर्सेस अपोजिट अपोजिट डायरेक्शन में, इसलिए हमें इसे सब्ट्रैक्ट करना पड़ रहा है, तो हमें ये नेट फोर्स मिल जाएगी। अब देखो इसी नेट फोर्स की वजह से ये ब्लॉक नीचे की तरफ मोशन कर रहा है, ठीक है। अब देखो नेट फोर्स का फॉर्मूला एक और होता है, नेट फोर्स का फॉर्मूला उसे मास इंटू एक्सेलरेशन बोला जाता है। तो मास इस, इस ब्लॉक पे ये नेट फोर्स लग रही है, तो मास इंटू ए एक्सेलरेशन, इस ए एक्सेलरेशन की वजह से नीचे मोशन कर रहा है। तो मास कौन सा है, इस एम टू लिखेंगे, ठीक है, यहाँ पे मास इंटू एक्सेलरेशन, ये एम टू इंटू जी हो जाएगा माइनस टी हो जाएगा, ठीक है। मास कितना दे रखा है, एम टू कितना है, 12 kg है, तो ये ट्वेल्व इंटू ए फिर twelve into G minus T, तो ये आपका इक्वेशन फर्स्ट है, ठीक है, ये हमारा इक्वेशन फर्स्ट है। अब इक्वेशन सेकंड भी बना लेते हैं। देखो अब हमें क्या करना है, इस मास को कंसीडर करना है, इस ब्लॉक को कंसीडर करना है। इस ब्लॉक पे ये दो फोर्सेस लग रही हैं, तो ये ब्लॉक जो है ऊपर की तरफ मोशन कर रहा होगा। क्यों कर रहा है ऊपर की तरफ मोशन? क्योंकि ये टेंशन फोर्स जो है ग्रेटर है ये नीचे वाली फोर्स से, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो पहले टेंशन फोर्स लिखना है, minus M one into G लिखना है। तो इन दोनों फोर्स को जब हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, नेट फोर्स मिलेगा। नेट फोर्स, देखो ये दोनों फोर्सेस अपोजिट डायरेक्शन में, इसीलिए हम इसे सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, और सेम बॉडी पे लग रही है इसीलिए सब्ट्रैक्ट किया जा रहा है। तो दो फोर्स को जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें नेट फोर्स मिलेगा। तो नेट फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। मास हम इस वाले मास को लेंगे, मास इंटू ए एक्सेलरेशन, ये वाला एक्सेलरेशन, तो ये T minus M one into G हो जाएगा। एम वन कितना दे रखा है, एट के जी दे रखा है, तो eight into A T minus eight into G, ये आपका इक्वेशन सेकेंड है, ठीक है। अब देखो इससे आगे हम क्या करेंगे, इससे आगे हम क्या करेंगे, इन दोनों इक्वेशन को ऐड कर दीजिए। जैसे मैंने इस इक्वेशन को पहले लिख दिया यहाँ पे T minus eight G is equal to eight A, तो इस इक्वेशन को इस इक्वेशन के साथ ऐड करना है, तो इसको पहले इसके साथ ऐड कर दीजिए, यहाँ पे लिखिए plus twelve G minus T, और इस एक्सेलरेशन को, ये जो एट ए है, एट ए को ट्वेल्व ए के साथ ऐड कर दीजिए, ये ट्वेल्व ए, ठीक है, इस तरीके से हमने ऐड कर दिया। तो ये टेंशन से टेंशन कैंसिल हो जाएगा, ये twelve G minus eight G कितना हो जाएगा आपका, फोर जी हो जाएगा, twelve eight A plus twelve A कितना होगा, ट्वेंटी ए होगा। अब देखो जी का वैल्यू यहाँ पे हम क्या लें, वैसे जी का वैल्यू जनरली इस ग्राउंड में जो होता है 9.8 होता है, लेकिन कैलकुलेशन को ईजी रखने के लिए हम जी का value 10 metre per second square भी ले सकते हैं, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। तो यहाँ पे गिवन क्वेश्चन में लिख देना कि हम जो है जी का वैल्यू कितना ले रहे हैं, 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर ले रहे हैं, ताकि एग्जामिनर को पता चल जाए। तो जी का वैल्यू हम यहाँ पे 10 पुट कर रहे हैं, ये 4 इंटू टेन हो जाएगा, ये 20 इंटू ए हो जाएगा। तो एक्सेलरेशन इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, 4 into ten forty divided by twenty, तो ये कितना आ जाएगा आपका 20 divided by forty, sorry forty divided by twenty, ये 2 आ गया। तो ये एक्सेलरेशन हमें कितना मिला, 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो एक्सेलरेशन तो कैलकुलेट हो गया। अब देखो हमें टेंशन भी फाइंड करनी है। अब देखो हमारे पास ये दो इक्वेशन है, तो किसी भी एक इक्वेशन को लीजिए और उसमें ये एक्सेलरेशन की वैल्यू पुट कर दीजिए, तो आपका टेंशन भी कैलकुलेट हो जाएगा। तो मैं इस वाली इक्वेशन में इस एक्सेलरेशन को पुट कर रहा हूँ, मैं इस इक्वेशन को पहले लिख देता हूँ यहाँ पे twelve G minus T तो ये एक्सेलरेशन कितना टू है तो ये ट्वेल्व इंटू टू हो जाएगा। ये ट्वेल्व इंटू जी कितना है आपका, जी का वैल्यू तो हमें पता है टेन होता है माइनस टी, तो ये ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ये ट्वेल्व टेन जा वन ट्वेंटी हो जाएगा माइनस टी, तो ये टेंशन इज इक्वल टू कितना हो जाएगा one twenty minus twenty four, तो ये फाइनली टेंशन कितना आ जाएगा आपका नाइन्टी सिक्स न्यूटन। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया, ओके।